Hello everyone, welcome to School Diaries. So आज करते हैं क्लास टू के रूट्स एंड विंग्स की पढ़ाई। सो, देखिए lesson one party for mom हमने कर लिया था, आप वीडियो देख सकते हैं। आज हम करेंगे lesson one party for mom के जो बैक एक्सरसाइजेस है ना, उसमें जो ग्रामर पार्ट है वो हमने नहीं किया था, तो आज वही करेंगे। सो, देखिए लेसन हमने पूरा रीड कर लिया था और उसका मीनिंग भी समझा था, वीडियो ऑलरेडी है, आप देख सकते हैं। आज देखते हैं उसके ग्रामर पार्ट। सो देखिए ग्रामर में हमें क्या-क्या समझना है। सबसे पहले हमें समझना है कि सेंटेंसेस, सेंटेंसेस क्या होते हैं। एक वाक्य, जब भी हम कोई बात करते हैं, ठीक है, तो वो एक प्रॉपर सेंटेंस होता है जिसका एक मीनिंग निकलता है। अगर आप आधी बात करोगे तो वो एक सेंटेंस नहीं होगा, जब वो पूरी बात होगी तभी वो एक सेंटेंस होगा, है ना। जैसे कि यहाँ पे एग्जाम्पल देखिए, Jeet gets up in the morning, Jeet सुबह उठता है, तो ये कंप्लीट सेंटेंस है, इसमें हमें एक इंफॉर्मेशन हमें पता चल रही है, ठीक है, तो वो एक सेंटेंस है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, ऑल आर वेरी एक्साइटेड, सब कुछ करने के लिए बहुत एक्साइटेड है, तो वो भी एक सेंटेंस है क्योंकि उसका भी एक मतलब बन रहा है। Rini opens all the gift, Rini ने सारे गिफ्ट्स खोले, तो वो भी एक सेंटेंस है, उसका भी एक प्रॉपर मतलब है। हु कट्स द केक, अब केक कौन काटेगा, तो ये भी एक सेंटेंस है, ठीक है। लेकिन ये क्वेश्चन सेंटेंस है, कोई पूछ रहा है, और बाकी सब नॉर्मल आंसर वाले सेंटेंसेस हैं, ठीक है। तो हमें समझना है कि एक प्रॉपर सेंटेंस कैसा होता है। सो यहाँ पर हमें कुछ चीज़ें सीखनी है कि जब हम एक सेंटेंस लिखते हैं ना, तो उसका फर्स्ट लेटर हमेशा आपको कैपिटल लेटर से ही स्टार्ट करना है। देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल, सारे जो लेटर्स हैं वो कैपिटल लेटर्स हैं, ठीक है। तो सेंटेंस स्टार्ट करते टाइम सबसे फर्स्ट लेटर जो है, सबसे पहला लेटर जो है वो कैपिटल लेटर होना चाहिए। एंड जब सेंटेंस खत्म हो जाता है तो लास्ट में आपको एक फुल स्टॉप भी लगाना है इस तरीके से, जैसे जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं सारे सेंटेंस के लास्ट में जो है फुल स्टॉप लगा हुआ है। और अगर आप किसी से कुछ पूछ रहे हैं, मतलब वो एक क्वेश्चन हो रहा है, जैसे what is your name, what are you doing, how are you feeling today, what is in your hand, तो ये सारे क्वेश्चंस हैं, है ना। जब एक क्वेश्चन हम पूछते हैं तो क्या करना है, उस, जब उसको लिखेंगे तो क्वेश्चन के लास्ट में आपको एक क्वेश्चन मार्क डालना है। बस इतनी सी चीजें हैं जो हमें सेंटेंस लिखते समय याद रखना है। फर्स्ट लेटर कैपिटल होना चाहिए और लास्ट में फुल स्टॉप डालेंगे, और फिर अगर वो क्वेश्चन होगा तो क्वेश्चन मार्क डालेंगे, सिंपल, ठीक है। तो इसी के ऊपर आप कुछ एक्सरसाइजेस हम करेंगे, देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए कुछ सेंटेंसेस दिए हैं ना, कुछ फाइव सेंटेंसेस की तरह, तो हमें देखना है कि ये एक प्रॉपर सेंटेंस है कि नहीं। प्रॉपर सेंटेंस क्या होता है, जिसको रीड करने के बाद आपको कुछ समझ में आए, ऐसे नहीं कि बात आधी आधी सी रह जाए, तो वो एक सेंटेंस नहीं हो सकता। तो देखते हैं, देखिए इन द मॉर्निंग, सुबह, सुबह, सुबह में, सुबह में क्या, सुबह में कुछ समझ में नहीं आया, क्या हुआ सुबह में, कुछ बताया ही नहीं, बस बोल रहे हैं कि in the morning. In the morning एक सेंटेंस है नहीं, एक पार्ट है सेंटेंस का, बस एक छोटा सा पार्ट उन्होंने बताया कि इन द मॉर्निंग, तो ये एक प्रॉपर सेंटेंस नहीं है, तो आप यहाँ पे क्रॉस मार देंगे क्योंकि ये सेंटेंस नहीं है, ये इनकम्प्लीट है। नेक्स्ट देखते हैं, Here are flowers for you, देखो यहाँ पर आपके लिए फूल हैं। तो ये एक प्रॉपर सेंटेंस हुआ क्योंकि इसका एक मतलब बन रहा है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे टिक मारना है। देन देखिए अंजू है ऐसा, अंजू के पास है, क्या है हमें नहीं पता क्या है, तो ये सेंटेंस कंप्लीटेड नहीं है, ये इनकम्प्लीट है, तो ये भी एक सेंटेंस नहीं है, क्रॉस मार देंगे। लेट अस, चलो, लेट अस का मतलब होता है चलो, let us enjoy, let us have food, let's go and play. तो लेट्स का मतलब क्या है, चलो, मतलब एक साथ कुछ करने चलते हैं ना, तब हम बोलते हैं चलो लेट्स, है ना। तो ये भी इनकम्प्लीट है। लेट्स क्या लेट्स मतलब उसके आगे तो कुछ है ही नहीं, है ना, तो फिर ये भी एक सेंटेंस नहीं है, हम यहाँ पे क्रॉस मार देंगे। देन देखिए daddy gives her flowers, daddy ने उसको फ्लावर्स दिए, तो ये एक कंप्लीट सेंटेंस है, है ना, तो हम यहाँ पर टिक मारेंगे। तो इस तरीके से आपको देखना है कि सेंटेंस सही है कि गलत। आगे देखिए अ, कुछ वर्ड्स इस तरीके से दिए हैं, तो आपको क्या करना है, इनको रीअरेंज करना है, यानी ये एक सेंटेंस को टुकड़ों में बांट के लिखा है, आपको इसे कंप्लीट सेंटेंस बनाना है। जैसे यहाँ पे देखिए अंजू लिव्स इन दिल्ली, तो ये सेंटेंस था, लेकिन उसको देखिए इन अंजू लिव्स दिल्ली इस तरीके से डाल के दिया है, तो आपको उसे रीड करके उसे करेक्ट ऑर्डर में लिखकर एक प्रॉपर सेंटेंस बनाना है। नेक्स्ट सेंटेंस क्या है, देखिए आई एम सो हैप्पी, मैं बहुत खुश हूँ, तो ये सेंटेंस था यहाँ पे, लेकिन जो यहाँ पर टुकड़ों में दिया गया है। और सेंटेंस लिखते समय याद रखिए तीन चीज़ें, एक है फर्स्ट लेटर हमेशा कैपिटल होना चाहिए और सेंटेंस खत्म होने पर आपको फुल स्टॉप भी डाल देना है लास्ट में, और अगर वो क्वेश्चन होता तो आपको क्वेश्चन मार्क भी डालना है। नेक्स्ट देखते हैं you do a lot for us, तुम हमारे लिए बहुत कुछ करते हो, तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट लेटर कैपिटल होना चाहिए, ओके, सो यहाँ पर फर्स्ट लेटर कैपिटल लिखेंगे और लास्ट में फुल स्टॉप डालेंगे। आगे क्या करना है देखिए कुछ भी नहीं है, कुछ वर्ड्स यहाँ पर हेल्प बॉक्स में दिए हैं, वो आपको यहाँ पर फिल करना है। एक एक, अ, लेटर उन्होंने छोड़ दिया है, बहुत ही ईजी है, है ना, बस आपको वो लेटर्स फिल करके इन वर्ड्स को कंप्लीट करना है। देन आगे देखते हैं, देन देखिए आगे क्या करना है, ही और शी वर्ड्स, ये हमने लास्ट ईयर पढ़ा था क्लास वन में, ठीक है। ग्रामर का कोई भी पार्ट में आपको डाउट होना, आप क्लास वन की ग्रामर प्लेलिस्ट में जाके वो वीडियो देखिए, उसमें हमने शुरुआत से पढ़ा था कि एक एक चीज़ होती क्या है। तो यहाँ पे हम रिपीट नहीं करेंगे क्योंकि आपको पता है ही और शी वर्ड्स क्या होते हैं। ही वर्ड्स मतलब वो वर्ड्स जो हम लड़कों के लिए यूज़ करते हैं और शी वर्ड्स मतलब वो वर्ड्स जो हम लड़कियों के लिए यूज़ करते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल देखिए, अंकल, अंकल का क्या होता है, ऑपोजिट जेंडर क्या होता है, आंट, आंट होता है ना, तो आंट से मैच करेंगे। ब्रदर का क्या होता है, भाई, भाई का होता है सिस्टर, बहन। देन फादर, फादर का क्या होता है, मदर। देन बुल, बुल मतलब बैल, तो उसका ऑपोजिट जेंडर क्या होगा, काउ, ठीक है, गाय। देन लायन, शेर, और लायनस, शेरनी, ठीक है। तो इस तरीके से ही शी वर्ड्स को मैच करना है। अब यहाँ पे देखिए लिसन एंड लर्न है, यानी आपको ध्यान से सुनना है और उसके आंसर्स देने हैं। तो यहाँ पे देखिए कोई पैसेज है जो पेज नंबर 119 आपकी टेक्स्ट बुक में देखिए, वो जो पैसेज है ना वो आप रीड करिए और उस पैसेज में जो लिखा है उसके अनुसार यहाँ पर जो है आपको चीज़ों को मैच करना है कि किसके पास कौन सी चीज़ है, ठीक है। तो ये एक्टिविटी है वो आपको रीड करने के बाद पता चलेगी। अब देखिए यहाँ पर भी आपको एक कन्वर्सेशन है, ठीक है, जो आपको रीड करना है। ये सब रीडिंग प्रैक्टिस के लिए है, ठीक है। ये गर्ल क्या बोल रही है, I love my mom, I like to see her smile. मुझे मेरी माँ पसंद है, मुझे उनकी स्माइल भी बड़ी अच्छी लगती है। Then oh yes me too, अरे हाँ मुझे भी। तो मम्मी के बारे में हो रही है यहाँ पे तारीफें। देखिए I will hug my mom to make her smile, मैं अपनी मम्मी को हग करती हूँ उनके चेहरे पर मुस्कुराहट लाने के लिए, ठीक है। तो ये बॉय क्या बोल रहा है, I will make a card for mom, I want to see her smile. क्योंकि ये चैप्टर मॉम के ऊपर है ना, तो फिर यहाँ पे मॉम के ही बारे में बात हो रही है, ठीक है। तो ये कन्वर्सेशन आपको पढ़ना है कि अगर आप अपनी मम्मी के बारे में किसी से बोलना चाहते हो तो इंग्लिश में आप सेंटेंसेस इस तरीके से बनाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको कन्वर्सेशन की प्रैक्टिस करनी है। देन आगे क्या है, आगे देखिए यहाँ पर भी कुछ प्रोनाउंसिएशन प्रैक्टिस है, यानी यहाँ पे जो कुछ वर्ड्स दिए हैं ना इनको प्रॉपरली हम प्रोनाउंस कैसे करते हैं। प्रोनाउंस का मतलब क्या होता है, किसी शब्द को, किसी वर्ड को प्रॉपर तरीके से बोलना, ठीक है। तो इसको कैसे रीड करेंगे, ए की साउंड आएगी इन सारे वर्ड्स में, ठीक है। ए, ए एप्पल, तो वही साउंड लगाकर आप सारे वर्ड्स पढ़ेंगे। Bag, mat, sand, tap, hand. तो रीडिंग करके इसकी प्रैक्टिस करिए। देन यहाँ पे देखिए, यहाँ पर भी जो है ए आ रहा है, लेकिन आप इसको वै मैं ऐसे नहीं बोल सकते। इसको आप कैसे बोलेंगे, डे, वे, मे, रे, टेस्ट, हेस्ट। तो देखा आपने, सेम अक्षर के लिए हम दो दो साउंड यूज कर रहे हैं ना, क्योंकि यहाँ पे देखिए यहाँ पर भी ए है, यहाँ पर भी ए है। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान देनी होती है जब आप रीड करते हो, तो इसीलिए ये वर्ड्स यहाँ पे दिए हैं ताकि आप इनके डिफरेंसेस को समझ सको, ठीक है। सो यहाँ पे देखिए बैग बोलते समय ए साउंड आ रहा है और वे बोलते समय ए साउंड आ रहा है, ठीक है। तो ये आप ऐसे रीड करके इनकी प्रैक्टिस करिए। अब यहाँ पे देखिए आपको अपनी मम्मी के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन भरनी है, तो आप अपनी मर्जी से भरिए। देखिए माय मदर लाइक्स, कौन सा कलर आपकी मम्मी को पसंद है वो यहाँ पे आप लिखेंगे, ठीक है, colour the most. Then she loves to eat, आपकी मम्मी को क्या खाना पसंद है वो आप यहाँ पे लिखेंगे। शी एंजॉयज, उनको क्या पसंद है, वॉचिंग टीवी, टीवी देखना या फिर वॉकिंग पे जाना या फिर कहीं पर घूमने जाना, है ना, तो आप ऐसे लिख सकते हैं। या फिर राइट, या she enjoys music when free, वो गाने सुनती है, कुछ भी जो आपकी मम्मी को पसंद है वो आप यहाँ पे लिखेंगे। She also likes to paint, आप लिख सकते हैं वो पेंट करना पसंद करती है। She also likes to dance, उनको डांस करना पसंद है। She also likes to do yoga, ठीक है। तो जो आपकी मम्मी को अच्छा लगता है वो आपको यहाँ पे लिखना है।
Then she loves me a lot, यहाँ पे आएगा मी क्योंकि वो मुझे बहुत प्यार करती है, तो ये मतलब हुआ, ठीक है। तो अब आगे देखते हैं, जो हमने अपने ग्रामर के फर्स्ट चैप्टर में किया था ना, वो आपको यहाँ पर करना है। क्या है, जो कि हमने पढ़ा था कि अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में चीज़ों को अरेंज करना, यानी ए बी सी डी इसी ऑर्डर में आपको वर्ड्स लिखने होते हैं। जैसे कि आपको कुछ वर्ड्स यहाँ पर दिए जाएंगे तो आपको बताना है कि इसमें सबसे पहले क्या आएगा, फिर क्या आएगा, ठीक है। तो वो आप पता कैसे लगाएंगे, आप हर वर्ड का फर्स्ट लेटर देखेंगे और फर्स्ट लेटर हमेशा अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में होना चाहिए, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखिए एप्पल, एप्पल के बाद बॉय, क्योंकि करेक्ट है ना, क्योंकि ए के बाद ही बी आता है, तो इस तरीके से आप अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में लेटर वर्ड्स को अरेंज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं जो कि आपको खुद से करने हैं। देखिए ये है हमारे कुछ वर्ड्स, तो इन वर्ड्स में देखिए सबसे पहले क्या आता है, ए आता है ना, तो सबसे पहले नंबर वन पे हम लिखेंगे एंट। Then number two पे हम लिखेंगे बलून, क्योंकि ए के बाद बी आता है हमारे A B C D order में, ठीक है। Then उसके बाद देखिए केक, क्योंकि सी से स्टार्ट हो रहा है। Then उसके बाद उसके बाद आप सोचिए, देखिए सी के बाद डी ई एफ, हाँ एफ से एक वर्ड है यहाँ पे फैन, तो फिर फैन आएगा फोर्थ नंबर पे, और उसके बाद जाकर आएगा लैम्प, क्योंकि लैम्प थोड़े लास्ट में आता है, है ना। एफ के भी बाद आता है एल, तो हम लैम्प को फिफ्थ नंबर पे लिखेंगे और ऐसे अरेंज करेंगे आप। Then last में देखिए ये आपको खुद से सोच कर लिखना है। जैसे हमने स्टोरी में मम्मी के बारे में पढ़ा था, है ना, रिनी थी ना उनकी मम्मी, तो फिर देखिए Rini fall sick one day, Rini जो है एक दिन बीमार हो गई, मान लीजिए उनकी मम्मी एक दिन बीमार हो गई, तो बाकी जो फैमिली मेम्बर्स हैं वो लोग कैसे मम्मी की केयर करेंगे। तो आपको सही लगता है तो आप टिक मारेंगे, गलत लगता है तो आप क्रॉस मारेंगे। जैसे देखिए Jeet gives her water to drink, Jeet कौन था, उनका बेटा था, है ना, तो जीत ने उनको पानी दिया पीने के लिए, ये सही है, है ना। जब मम्मी बीमार होगी तो आपको पानी देना है ना, मम्मी को खुद से उठकर नहीं जाना, आप दोगे मम्मी को पानी। Then next देखिए Anju gives Rini medicine, Anju ने रिनी रिनी को यानी मम्मी को मेडिसिन दिया, ये भी सही है, आपको हेल्प करनी है मम्मी की, तो यहाँ पर भी टिक मारेंगे। Everyone asked Rini to take rest, सबने जो है रिनी से आराम करने के लिए कहा, तो ये भी सही है। ऐसे ही बोलना चाहिए आपको अपनी मम्मी से, जब मम्मी बीमार हो ना, आपको बोलना चाहिए मम्मी काम मत करो, आप रेस्ट करो, हम आपकी हेल्प करेंगे, ठीक है। Then daddy makes tea for her, पापा ने मम्मी के लिए चाय बनाई। देखिए रोज़ मम्मी चाय बनाती है, पर जब मम्मी बीमार है तो फिर पापा को चाय बनानी चाहिए, है कि नहीं, मम्मी की हेल्प करनी चाहिए, तो ये भी सही है, तो टिक मारेंगे। Then Rini can not take rest, she has to do a lot of work. अब रिनी रेस्ट नहीं ले सकती, यानी ये बता रहे हैं कि नहीं मम्मी रेस्ट नहीं ले सकती, उनको तब भी सारा काम करना पड़ेगा, तो ये गलत है, ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप आपको मम्मी की बहुत ज़्यादा हेल्प करनी है जब मम्मी बीमार होंगी, ठीक है, उनसे सारा काम नहीं करवाना है जो वो बाकी दिनों में करती है, ठीक है, तो ये रॉन्ग है, हम यहाँ पे क्रॉस मारेंगे।
Anju takes care of her mother, माँ अंजू अपनी मम्मी की केयर करती है, ये भी सही है, ठीक है। अंजू ऐसी ही थी, अंजू अपनी मम्मी से बहुत प्यार करती थी, ठीक है। सो, इतना ही है जो लेसन नंबर वन के बैक एक्सरसाइजेस थे, a party for mom. Hope आपको समझ में आया होगा। तो यही हम आज के वीडियो में करेंगे। तो अब मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।